जो आज हम सेखेंगे मैं और हमें अंतर ठीक हैं यहां पर देखिए यहां अकेला है तो लड़का है मैं लड़का हूँ तो एक के जैसे ज़्यादा रहे तो क्या कह सकते हम लोग हम लड़के हैं ठीक हैं यहाँ पे मैं किसान हूँ देखे की कैसा लिखा है मैं किसान हूँ यह सब भी यहाँ पे दो लोग है तो हम किसान है ठीक है इसके बाद है मैं जवान हूँ जवान में स्फोजी मैं जवान हूँ यहाँ पे हैं हम जवान है ठीक है इसके बाद है मैं वकील हूँ मैं वकील means advocate हम वकील है we are all वकील sorry advocate इसके बाद मैं लड़की हूँ I am a girl हम लड़कियां है we are all girls मैं डॉक्टर हूँ हम doctor है एक रहा तो doctor हम doctors है इसके बाद मैं शिकशक हूँ हम सब शिकशक है मैं औरत हूँ हम औरते है यहाँ पे हमने सिखा है मैं और हम में अंतर क्या है मैं मतलब individual हम मतलब बहुत सरे लोग चलिए अब आगे सीखते हैं तु राजु है तु लड़का है तु कमले है तु लड़की है छीक है इसके बाद तुम और आप में अंतर लेकिन तुम लड़का हो तुम कमला हो तुम राजू हो तुम सीता हो आप डॉक्टर है आप शिक्षक है यानि कि तुम means individually हमारे एक साथ केज़के रहते हमको उनको तुम तू ऐसे बोल सकते हैं और जब हमारे से भी उच्छ पदी में हूँ उच्छ स्तर पर हो उनको क्या कहते हैं आप डॉक्टर है आप शिक्षक है आप वकील है आप जवान है इस तरह कैसे तुम और आप में अंतर है इसके बाद है कविता आजहां सीखेंगे मैं हाती हूँ मैं हाती हूँ बदन मेरा मोटा है आखे मेरी छोटी है आवस मेरा जंगल है काम मेरा मंगल है रंग मेरा काला है पास मेरे माला है चीक है यहाँ पर क्या है और एक बार पढ़ते हूँ मैं हाती हूँ बदन मेरा मोटा है आखे मेरी छोटी है आवस मेरा जंगल है काम मेरा मंगल है, रंग मेरा काला है, मैरे पास भी वाला है. यहाँ पर क्या है? सही जोड़िया बनाना है. यहाँ पर पदप कर लिया, तो ही जोडियां बनाए हाती है हाती है साती है हाती है और साती है मोटा है पर छोटा है जंगल है और मंगल है काला है और माला है इस तरह किसे इसको जोडा जा सकता है यहाँ पे दिखिया भी सही चिन पर गया गलत सही चिन पर गलत बताईए तू शिक्षक है Is that correct? No, it is wrong आप शिक्षक है आता है तो यहाँ wrong है तू लड़का हो तू लड़के हो आता है लड़का हो आता है यहाँ पे यह भी गलत है मैं राधा है यह भी गलत है हम लड़किया है यह सही है इस थरीके से आपको बनाना होता है चलिए आज़ाँ क्या, कौन, कहा क्या means what क्या means who कहा means where यहाँ क्या है यहाँ क्या है यहाँ गुलाब है इसी है गुलाब यहाँ क्या है, यहाँ गुलाब है वहाँ क्या है वहाँ means there वहाँ क्या है वहाँ मचली है वहाँ मचली है वहाँ कौन है वहाँ किसान है वहाँ कौन है वहाँ कौन है मैं तुम कोन हो तुम रादा हो ठीक है या पर आप कौन है आप कौन है आप डॉक्टर है इस तारीके से बात करना होता है यहां पर दिख्याँ भी गुलाब कहां है गुलाब मेज़ पर है गुलाब कहां पर है गुलाब मेज पर है उसके बाद मचली कहां है मचली पानी में है मैं आपको पढ़ने के इसलिए भी सिखा रही हूँ और कौन से शब्द को किस अर्थ से उपयोग करके बोला जाता है वो भी सिखा रही है मचली कहा है where is the fish fish is in the water राधा कहा है राधा घर में है where is the राधा राधा she is in the home ठीक है इस तरीके से सिखा जाता है देखें यहाँ पर क्या कौन कहा के प्रयोग के बारे में हमने आज सीखा है ठीक है क्या means वस्तूओं को सूचित करता है क्या है जो what वस्तूओं को सूचित करता है कौन वेक्तियों को सूचित करता है आप पे किसको वेक्तियों को सूचित करता है कहा वस्तूओं वेक्ति को स्तान को सूचित करता है इसको हम इस्तमाल करते हैं ठीक है यह रहा आज के लिए आ तब मेरे साथ ही दो रहे हैं ताकि आपको पढ़ाए के लिए आसानी हो सके अगले क्लस में कुछ नया सी कहेंगे तब तक धन्यावाद